सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं, अपनी पढ़ाई को आप लोग निरंतर जारी रख पा रहे हैं। देखिएगा साथियों, आज वापस से मैं आपके लिए लेके आया हूं कुछ एक अंतरिक्ष कार्यक्रम है, साथ ही साथ कुछ एक मिसाइल परीक्षण किए गए हैं और साथ ही साथ अपन कुछ परमाणु जो अपना ऊर्जा है उसको लेकर के कुछ बातें करने वाले हैं। तो आइएगा एक बार आप सभी का फिर से स्वागत, और स्वागत करने के लिए तैयार हमेशा की तरह आपका होस्ट दोस्त vijendra singh newari बन के रहेंगे व्याख्याता, लेके रहेंगे मोहर। तो करते हैं बिना किसी देरी के क्लास को शुरू। बिल्कुल सभी एक बार मन लगा के शेयर कर दीजिएगा, सीधी बात, नो बकवास, बिना कमेंट पढ़ने वाली क्लास। चलिएगा अपन चलते हैं, प्रारंभ करते हैं। पहली पहली बात आती है कि human rated solid solid rocket booster ये क्या है। ध्यान दीजिएगा, पहला पहला प्रश्न बनेगा कि इसका प्रक्षेपण किसके द्वारा, तो आप कहेंगे इसरो के द्वारा इसका प्रक्षेपण किया गया है। कब किया गया प्रक्षेपण, तो आपका उत्तर आएगा अभी ताजा ताजा किया गया सर, तेईस मई 2022 को। कहां से किया गया, तो याद रखिएगा हरिकोटा से किया गया। कहां से किया गया? हरिकोटा से। ये जो आपका human rated solid rocket booster है, ये किसके लिए, तो आप कहेंगे ये जो भारत का बोले तो इसरो के द्वारा भारत का पहला मानव मिशन गगनयान बनाया जा रहा है, इस मिशन गगनयान गगनयान के लिए लॉन्च किया गया है। तो लिखिएगा भारत के पहले, भारत के पहले मानव मिशन गगनयान के लिए, भारत के पहले पहले मानव मिशन गगनयान के लिए। याद रखिएगा, सीधा सीधा प्रश्न बन जाए तो आप क्या कहेंगे, I human rated solid rocket booster कब लॉन्च किया गया इसरो के द्वारा? तेरह मई 2022 को। आपको तारीख अगर याद भी नहीं रहती है ना तो चिंता नहीं करनी, आपको केवल जो भी अंतरिक्ष कार्यक्रम है इनको एक बार रिपीट करेंगे, जरूरी नहीं तारीख से ही प्रश्न आए, आपसे यह भी पूछा जा सकता है क्या है, तो आप कहेंगे भारत का पहला जो आपका मानव मिशन गगनयान है उसके लिए आपका लॉन्च किया गया है। इसके बाद में नेक्स्ट बात आती है इसरो का शुक्र मिशन। याद रखिएगा इसरो का जो शुक्र मिशन है यह है शुक्रयान फर्स्ट। इसरो का शुक्र मिशन, इसका नाम क्या है, तो आपका उत्तर आएगा शुक्रयान फर्स्ट है। अब गौर करना, इसकी घोषणा कब की गई, तो आप कहेंगे सर इसकी घोषणा की गई है, इसकी घोषणा की गई चार मई को, चार मई 2022 को। कितनी बाईस को? चार मई 2022। और भारत बोले तो इसरो का जो कार्यक्रम है ये लॉन्च कब करना चाहता है भारत इसको, तो याद रखिएगा 2024 के अंदर इसरो इसको लॉन्च करना चाहता है। यानी आप कहेंगे इसरो का शुक्र मिशन कौन सा, शुक्रयान फर्स्ट है, घोषणा चार मई 2022 को की जाती है और इसे लॉन्च कब किया जाना है, तो याद रखिएगा यानी इसको लॉन्च करने का जो प्लान है याद रखिएगा लॉन्च का जो प्लान है ये कब का है? तो आप कहेंगे सर ये 2024 का है। ये प्रोग्राम क्यों चलाया जा रहा है तो मैं आपको बता दूं, ये प्रोग्राम इसलिए चलाया जा रहा है ताकि, चूंकि आप जानते हैं एक बात को कि शुक्र को क्या कहा जाता है, पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है, तो वहां की सतह का अध्ययन करना, वहां के ज्वालामुखियों का अध्ययन करना और वहां की तमाम चीजों का अध्ययन करना ताकि निकट भविष्य के अंदर वहां पे संभावनाएं तलाशी जा सकें। तो याद रखिएगा इसरो का शुक्र मिशन, ये शुक्रयान फर्स्ट, इसकी घोषणा कब की जाती है? 4 मई 2022 को, और लॉन्च का प्लान कब का है तो याद रखेंगे 2024 का है। आगे बात आती है साइके मिशन, बड़ा ही शानदार प्रश्न है। सॉरी, साइके मिशन का संबंध किससे है? तो आपका उत्तर आएगा जो क्षुद्र पेटिका है। कहने का मतलब बाह्य ग्रह और आंतरिक ग्रह, इनके बीच में जो क्षुद्र पेटिका आती है और क्षुद्र पेटिका के अंदर स्पेशल जितने भी परीक्षण है उनके लिए आपका कौन सा साइके मिशन, तो लिखिएगा साइके मिशन, इसमें करेंगे घोषणा अगस्त 2022 में। इसकी घोषणा कब की गई? तो आपका उत्तर आएगा इसकी घोषणा अगस्त 2022 के अंदर की गई है। ये क्यों चलाया गया तो मैं आपको बता दूं, ये चलाया गया है क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रह पेटिका में, क्षुद्र ग्रह पेटिका में 16 साइकी की खोज व परीक्षण के लिए, 16 साइकी की खोज व परीक्षण के लिए कौन सा? तो आपका उत्तर आएगा साइकी मिशन। तो साइकी मिशन का संबंध किससे है? तो आप कहेंगे साइकी मिशन का जो संबंध है ये आपका सीधा सीधा अंतरिक्ष कार्यक्रमों से ही है। क्षुद्र ग्रह पेटिका, यहां पे 16 साइकी जो है इसकी खोज और परीक्षण करने के लिए जो मिशन चलाया गया वो कौन सा? साइकी मिशन। आगे फिर नेक्स्ट बात आएगी अपनी, सीधा सीधा प्रश्न बन रहा है, भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ आप कहेंगे कब किया जाता है? 11 अक्टूबर 2021 को किया जाता है। कब किया जाता है? 11 अक्टूबर 2021 को किया जाता है। सीधा प्रश्न, भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ। अब मैं भारतीय अंतरिक्ष संघ की बजाय आपसे ही पूछूं इसरो का गठन कब किया गया था, आपका उत्तर क्या आएगा? जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। क्या उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था? क्या? बिल्कुल किया गया था। और इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, कौन से नाथ है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा। तो यहां पे आ जाएगा 11 अक्टूबर 2021। आगे आ रहा है ह्यूमन, ह्यूमनाइड रोबोट, रोबोट ये आपका एक रोबोट है और इस रोबोट का जो नाम है ये आप याद रखेंगे व्योम मित्र। कौन सा है? व्योम मित्र। कौन सा रोबोट है? तो याद रखना व्योम मित्र। अब ध्यान दीजिएगा, अगली बात फिर आएगी कि व्योम मित्र जो है ये स्पेशल किसके लिए? तो आप कहेंगे गगनयान के लिए। किसके लिए? तो आप कहेंगे गगनयान हेतु, गगनयान हेतु, या आप कहें गगनयान उड़ान से पहले, गगनयान उड़ान से पहले परीक्षण के लिए भेजा जाएगा, उड़ान से पहले परीक्षण हेतु भेजा जाएगा। क्या घुस गया रे?
गगनयान उड़ान से पहले परीक्षण के लिए भेजा जाएगा। छोटी छोटी बातें लेकिन बड़ी महत्वपूर्ण बातें याद रख लेनी। सीधा सीधा प्रश्न बनेगा कि ह्यूमनॉइड रोबोट क्या है, इसका नाम क्या, तो आप कहेंगे व्योम मित्र। तो व्योम मित्र क्या है, ये गगनयान उड़ाने से पहले, उड़ान, उड़ान लिख लीजिएगा, उड़ान, गगनयान उड़ान से पहले परीक्षण के लिए भेजा जाएगा कौन सा, व्योम मित्र। प्रश्न बना भारतीय अंतरिक्ष संघ का शुभारंभ कब किया गया, 11 अक्टूबर 2021 को किया गया। चलें आगे अपन चलते हैं। अब देखिएगा नेक्स्ट बात आती है अपनी कि Prithvi two missile, very very important. अब पहली बात तो मैं आपसे ये पूछ लूं, ये जो मिसाइल है इन मिसाइलों का लगभग परीक्षण कहां से किया जाता है, जो अपना चांदीपुर है ओडिशा के अंदर, वहां से इनका परीक्षण किया जाता है। लेकिन नेक्स्ट बात मैं आपको बता दूं, यहां याद रख लीजिएगा कि ये मिसाइल कहां से कहां मार करती है, सीधा सीधा उत्तर कहेंगे ये सतह से सतह मार करती है, सतह से सतह मार करती है। अब विशेष क्यों है सर, पहली बात तो ये कहिएगा डीआरडीओ द्वारा विकसित है। किसके द्वारा विकसित, तो आप कहेंगे डीआरडीओ द्वारा विकसित है। और आपको ध्यान हो तो डीआरडीओ का मुख्यालय कहां पे, क्या बेंगलुरु में है क्या? नहीं सर, बेंगलुरु में तो इसरो का है। तो बता दीजिएगा डीआरडीओ का मुख्यालय कहां पे, डीआरडीओ के द्वारा विकसित है। इसका प्रक्षेपण कहां से किया जाता है, तो मैं आपको बताऊं इसका प्रक्षेपण किया जाता है चांदीपुर स्टेशन से। आप फिर कहेंगे चांदीपुर स्टेशन कहां पे है, तो याद रख लीजिएगा चांदीपुर स्टेशन ये आपके ओडिशा के अंदर आता है। दिख रहा है, दिख रहा है। चांदीपुर स्टेशन कहां पे आएगा, ओडिशा के अंदर। इसका ये परीक्षण किया गया, प्रक्षेपण किया कब गया, तो आप कहेंगे प्रक्षेपण नहीं परीक्षण लिख लीजिएगा, सॉरी। इसका परीक्षण कब किया जाता है, तो आपका उत्तर आएगा चांदीपुर स्टेशन ओडिशा से 15 जून 2022 को किया जाता है। कब किया जाता है भाई साहब, 15 जून 2022। अब विशेष क्या है, विशेष प्रश्न यह बन रहा है कि यह रात्रिकालीन पहला परीक्षण था, याद रखिएगा, यानी पृथ्वी टू मिसाइल का, याद रखिएगा रात्रिकालीन प्रथम परीक्षण, रात्रिकालीन प्रथम परीक्षण था, इसलिए यह विशेष बन जाता है। सामान्य रूप से तो दिन के अंदर ही किए जाते हैं, सुबह शाम दोपहर, लेकिन यहां पे विशेष बात याद रखनी है, रात्रिकालीन प्रथम परीक्षण कौन सा, तो आप कहेंगे पृथ्वी टू मिसाइल का परीक्षण जो सतह से सतह पर क्या करती है, आप मार करती है। अब इसकी जो मारक क्षमता है ये कितनी है, तो आप कहेंगे इसकी मारक क्षमता साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक है। इसकी मारक क्षमता कितने किलोमीटर तक, तो आपका उत्तर आ जाएगा साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक। इसकी मारक क्षमता कितने किलोमीटर तक, साढ़े तीन सौ। पंद्रह जून 2022 को इसका क्या किया गया, तो आप कहेंगे परीक्षण किया जाता है, डीआरडीओ के द्वारा विकसित है। आगे चांदीपुर स्टेशन याद रखिएगा, सतह से सतह पर क्या करती है, मार करती है। आगे फिर ध्यान देना, प्रश्न बनेगा कि V L S R S M, V L S R S M ये आपका क्या है, ये फिर से एक मिसाइल है। और इस मिसाइल की जब बात करते हैं तो याद रखिएगा डीआरडीओ और नौसेना के द्वारा विकसित। तो आप कह सकते हैं इसके अंदर आप कहेंगे डीआरडीओ व नौसेना नौसेना द्वारा विकसित। या फिर प्रश्न बनेगा, ये जो आपकी मिसाइल है ये सतह से सतह पे मार करती है, सतह से आकाश में मार करती है। तो याद रखिएगा ये सतह से आकाश में मार करने वाली, सतह से आकाश में मार करने वाली, सतह से आकाश में मार करने वाली। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा कि इसका जो परीक्षण है ये कब किया जाता है, तो डेट आपको याद रखनी है, ये 24 जून 2022। कितनी तारीख याद रखेंगे? 24 जून 2022 को याद रखेंगे। अब मैंने डीआरडीओ डीआरडीओ में कई देर से कर रहा हूं, तो आप बता दीजिएगा कि डीआरडीओ जो है इसका वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, डीआरडीओ का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, ये जल्दी से कमेंट कीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा तो ध्यान रहना चाहिए ना। तो चलो कौन है, अच्छा कमेंट नहीं किया, मैंने बता दिया, कोई दिक्कत नहीं। सतीश रेड्डी है डीआरडीओ का, डीआरडीओ का वर्तमान में जो अध्यक्ष है वो कौन है, सतीश रेड्डी। चलें आगे, अपन चलते हैं आगे। फिर बात आती है अपनी high speed expendable aerial target अभ्यास, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन जाता है हाई स्पीड एक्सपेंडेबल, याद रखिएगा high speed expendable aerial target जिसे अभ्यास नाम दिया गया है, कब? तो आपका उत्तर आएगा 29 जून 2022। कब की बात कर रहे हैं? 29 जून 2022 की बात कर रहे हैं। ये क्या है? अभी अपन बात कर रहे थे सतह से सतह पे मार करने वाली मिसाइल, सतह से आकाश में मार करने वाली मिसाइल, लेकिन मार करने के लिए टारगेट क्या होना चाहिए, वो जो टारगेट विमान है वो आपका ही है। तो याद रखिएगा high speed expendable aerial target जिसे अभ्यास नाम दिया गया, एक छोटा विमान है। क्या है? एक छोटा विमान जो काम क्या आता है, तो अभी जैसा कि आपको बताया छोटा विमान काम क्या आएगा, ध्यान से सुनिएगा, बड़ी काम की बात है। ये जो छोटा विमान है आप कहेंगे मिसाइलों के टारगेट करने के लिए, मिसाइलों के टारगेट अभ्यास हेतु, टारगेट अभ्यास हेतु, यानी मिसाइलें टारगेट की जाती हैं तो अभ्यास के लिए कुछ तो चाहिए। तो एक छोटा विमान है जिसका नाम है high speed expendable aerial target. याद रखिएगा कब, 29 जून 2022 को इसने अपनी पूरी क्षमताएं यहां पे दिखाई। आगे फिर प्रश्न बनने जा रहा है अग्नि फोर, अग्नि फोर मिसाइल का परीक्षण, याद रखिएगा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बन रहा है। अग्नि फोर का जो मिसाइल है, पहली बात तो कैसी मिसाइल है, आप कहेंगे सर ये 6 जून 2022 की बात है। कब की बात है? 6 जून 2022। इसका परीक्षण कहां से किया जाता है? तो आप कहेंगे जो आपका कलाम द्वीप है, कहां पे कलाम द्वीप? तो आप कहेंगे चांदीपुर पर ही है। आगे फिर बात आएगी, आइए परमाणु हथियारों को ले जाने में सक्षम है, याद रखिएगा, यानी ये जो ये क्या है, परमाणु हथियारों को ले जाने में सक्षम, परमाणु हथियारों को ले जाने में सक्षम, परमाणु हथियारों को ले जाने में सक्षम कौन सी? तो आप कहेंगे परमाणु हथियारों को ले जाने में सक्षम। कैसी रेंज की? आप कहेंगे मध्यम रेंज की। कैसी रेंज की? तो आप कहेंगे मध्यम रेंज की। इसकी रेंज कितनी है? लगभग आप कहेंगे 4000 किलोमीटर है। कितने किलोमीटर? 4000। ये कैसे मार करती है? तो आप कहेंगे सर ये सतह से सतह पर मार करती है। कब से कब पर? सॉरी, कहां से कहां? तो सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल, सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल कौन सी? तो आपका उत्तर आएगा अग्नि फोर मिसाइल। सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल अग्नि फोर। याद रखिएगा 6 जून 2022 को इसका परीक्षण किया जाता है। कहां से? कलाम द्वीप जो आपके चांदीपुर ओडिशा पर ये परमाणु हथियारों को ले जाने में सक्षम है और इसकी रेंज मध्यम है। कितने किलोमीटर तक? तो आपका उत्तर आएगा ये आपके 4000 किलोमीटर तक इसकी मारक क्षमता है, ये ले जा सकती है। आगे आप कहेंगे इसी का प्रथम परीक्षण, इसी का प्रथम परीक्षण, इसका प्रथम परीक्षण 15 नवंबर 2011 को किया गया। यह बात आपको ध्यान रखनी। अब एक बात और बता दूं, इसे वर्तमान में क्या भारतीय सेना में शामिल कर लिया गया? तो आप कहेंगे इसे भारतीय सेना में शामिल नहीं किया गया, इसे भारतीय सेना में शामिल नहीं किया गया है, शामिल नहीं किया गया है। यह बात आपको ध्यान रखनी। एक बार सेशन को लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के साथ साथ शेयर कर दीजिएगा, और पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है। दबा के ठोक के एक बार लाइक कर दो, शेयर कर दो और दबादब दबादब संख्या बढ़ाते रहो, ठीक है ना, तब जाके मजा आएगा आपको भी और मुझे भी। मुझे तो तभी आएगा, आपको तो पढ़ के आ ही रहा है। आगे चले चलते हैं, आगे फिर बात आती है, हाँ ये कैसी मिसाइल है मैं आपको बता दूं, ये स्वदेशी मिसाइल है। कैसी मिसाइल है भाई साहब ये? तो आपका उत्तर आ जाएगा ये स्वदेशी टाइप की मिसाइल है। आगे फिर प्रश्न बना anti ship missile. Anti ship missile का मतलब कहीं ना कहीं नौसेना से तो जुड़ाव हो ही जाएगा, इसका होगा ही। तो याद रखिएगा, पहली बात तो आप कहेंगे 18 मई 2022 को इसका परीक्षण किया जाता है। कैसी मिसाइल है? तो आप कहेंगे स्वदेशी है। कहां से किया जाता है प्रक्षेपण, सॉरी परीक्षण? तो आप कहेंगे चांदीपुर से किया जाता है। कहां से किया जाता है? चांदीपुर से। एंटी शिप मिसाइल याद रखिएगा। इसके बाद में आती है BrahMos supersonic cruise missile. BrahMos नाम आ गया तो भारत और आपका कौन सा रूस, भारत और रूस ब्रह्मोस नाम आते ही याद रखिएगा। ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल परीक्षण यहां पे आप कहेंगे आइए आपका 11 जनवरी 2022 याद रखिएगा। कितने जनवरी? 11 जनवरी 2022 आपको ध्यान में रखनी है। इसका जो परीक्षण है ये आप कहेंगे नौसेना के, नौसेना के आईएनएस।
युद्ध पोत से, युद्ध पोत से परीक्षण। बात आती इसकी मारक क्षमता। पहले इसकी मारक क्षमता कितनी थी? 290 किलोमीटर थी, बढ़ा के कितनी की गई? 450, और वर्तमान में इसकी मारक क्षमता 600 किलोमीटर तक किया जाने का प्रयास है। पहले कितनी थी? 290, इसके बाद 450 और वर्तमान में कितना? तो आप कहेंगे 600। आइए कौन से दो देशों का एक अपन यूं कह सकते हैं, तो आप कहेंगे भारत और रूस, यानी भारत के साथ सहयोग कौन कर रहा है? रूस कर रहा है। आगे आता है man portable anti tank guided missile. याद रखिएगा man portable anti tank guided missile. यहां पे आप कह सकते हैं 11 जनवरी 2022 ही आ जाएगा, 11 जनवरी 2022। इससे विशेष बात याद रखनी है, इसे कहते हैं दागो और भूल जाओ मिसाइल। इसे क्या कहा जाता है? दागो और भूल जाओ। प्रश्न बन सकता है ऐसा, दागो और भूल जाओ मिसाइल कौन सी? तो भाई साहब याद रखिएगा दागो और भूल जाओ मिसाइल, तो आपका उत्तर आएगा man portable anti tank guided missile. Man portable anti tank guided missile कौन सी? दागो और भूल जाओ मिसाइल। याद रखिएगा 11 जनवरी 2022। कैसी है? तो आप कहेंगे स्वदेशी है। क्या इसका अधिक भार है क्या? आप कहेंगे नहीं, स्वदेशी है और साथ में कम भार वाली है। स्वदेशी और साथ ही साथ आप याद रखेंगे कम भार वाली ये मिसाइल। चलें आगे, इसके बाद अब आगे फिर बात आती है अपनी। आप कहेंगे सर लिखने के लिए टाइम नहीं दे रहे, टाइम देना ही क्या है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, GK by newari sir Telegram channel है, वहां पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल कहां से लें? टेलीग्राम चैनल के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया हुआ है, जाइएगा और आराम से टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। आगे बात आती है अग्नि 5, याद रखिएगा ये भी क्या है, तो आप कहेंगे परमाणु सक्षम, परमाणु सक्षम अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल 27 अक्टूबर 2021, कहां से? कलाम द्वीप से। याद रखिएगा मार कहां से कहां करती है? सतह से सतह। और कहिएगा अग्नि श्रृंखला की, अग्नि श्रृंखला की उन्नत मिसाइल आपसे पूछ लिया जाए इसकी मारक क्षमता कितनी है, तो आपका उत्तर क्या आएगा? इसकी मारक क्षमता 5000 किलोमीटर है। कितने किलोमीटर? 5000 किलोमीटर। ध्यान दीजिएगा मेरी बात के ऊपर, अग्नि पांच परमाणु सक्षम अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल 27 अक्टूबर 2021, कहां से? कलाम द्वीप से, सतह पे सतह पे मार करती है और अग्नि श्रृंखला की उन्नत मिसाइल है। यह बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। याद रहेगी इतनी बातें, ठीक रहेगी सर, क्यों नहीं रहेगी। चलें आगे अपन। अब एक आती है आकाश मिसाइल। कौन सी मिसाइल? आकाश। आपसे बात चली पड़ी आकाश मिसाइल की, तो मैं आपको बता दूं आकाश से क्या प्रश्न बन सकता है। ये जमीन से हवा में मार करती है। आकाश मिसाइल जमीन से हवा में मार करती है। कितने किलोमीटर तक? तो आप कहेंगे 700 किलोमीटर तक, शायद सॉरी 700 किलोग्राम वजनी, 25 किलोमीटर, 700 किलोग्राम वजनी कितने किलोमीटर तक? तो आपका उत्तर आएगा 25 किलोमीटर तक। आगे फिर बात आती है तो आप कहेंगे सर एक आती है नाग, नाग मिसाइल भी आती है, बिल्कुल नाग मिसाइल भी आती है। नाग मिसाइल से प्रश्न क्या बनेगा कि नाग मिसाइल कहां से कहां वार करती है? तो आप कहेंगे जमीन से जमीन वह हवा से जमीन, जमीन से जमीन वह हवा से जमीन जो आपका मार करती है, ये कौन सी नाग मिसाइल करती है। और ये लगभग आप कहेंगे आ, कितने किलोमीटर की इसकी मारक क्षमता होती है? आ, ये थोड़ा सा इसमें 700 किलोमीटर मुझे गलत लग रहा है ना, थोड़ा सा मुझे कंफ्यूज हो रहा है, इसलिए मैं इसको हटा ही देता हूं, ठीक है। हाँ, आप सीधा याद रखिएगा आकाश है, ये जमीन से हवा में करती है। और इसके बाद नाग की जब बात आती है तो नाग जमीन से जमीन और हवा से जमीन आपका मारक क्षमता वाली मिसाइल है। और अभी अपन चर्चा कर रहे थे अग्नि, ये चर्चित है अग्नि फोर भी और अग्नि फाइव भी। चलें आगे चलते हैं। इसके बाद में आप कहेंगे कि अंतरिक्ष कार्यक्रम का विशेष अगर बात करते हैं, अपने भारत के अंदर अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? आपसे सीधा सा प्रश्न ये पूछ लिया जाए, जल्दी से एक बताइएगा, ठीक है। हाँ, तो आप कहिएगा, कथन लिखिएगा, फैक्ट है कुछ है। भारत में भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? आपका उत्तर बनेगा अंतरिक्ष कार्यक्रम का जो जनक है ये कहा जाता है विक्रम साराभाई को। किसे कहा जाता है? विक्रम साराभाई को। आपसे सीधी सीधी बात पूछ ली जाए, इसरो की स्थापना कब होती है? तो आपका उत्तर आएगा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी के अंदर होती है। मुख्यालय कहां पे इसका? तो आप कहेंगे सर बेंगलुरु में है। आपसे प्रश्न बने अंतरिक्ष विभाग व अंतरिक्ष आयोग, अंतरिक्ष विभाग आपसे पूछ लिया जाए और अंतरिक्ष आयोग आपसे पूछ लिया जाए, इनकी स्थापना कब होती है? तो याद रखिएगा अंतरिक्ष विभाग की बात आए चाहे अंतरिक्ष आयोग की बात आए उन्नीस सौ बहत्तर में। अंतरिक्ष विज्ञान और तकनीकी केंद्र कहां पे है? तो केरल में है। तो नेक्स्ट लिखिएगा अंतरिक्ष विज्ञान व तकनीकी केंद्र, अंतरिक्ष विज्ञान व तकनीकी केंद्र ये कहां पे कार्य कर रहा है? तो याद रखिएगा ये 1965 से कार्य तो कर रहा है, लेकिन है कहां पे? ये थुम्बी नाम की जगह आती है, और थुम्बी आती कहां पे भाई साहब? तो आप कहेंगे केरल में आती। ध्यान रहेगा, सीधी सीधी बात, भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन है? विक्रम साराभाई है। आगे इसरो की स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ उनहत्तर में। कहां पे मुख्यालय? बेंगलुरु। अंतरिक्ष विभाग और अंतरिक्ष आयोग दोनों का एक कब? उन्नीस सौ बहत्तर में। अंतरिक्ष विज्ञान और तकनीकी केंद्र कहां पे? तो आपका उत्तर बनेगा उन्नीस सौ पैंसठ में, तुम्बी केरल में। आगे आप लिखिएगा उपग्रह दूरसंचार जो आपका पृथ्वी स्टेशन केंद्र है ये कहां पे? तो लिखिएगा उपग्रह दूरसंचार, उपग्रह दूरसंचार पृथ्वी स्टेशन केंद्र ये कहां पे? उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित किया गया है। कहां पे? अहमदाबाद केंद्र है। कहां पे? अहमदाबाद। प्रश्न आपसे ये पूछ लिया जाए कि भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम का प्रथम चरण कब से लेकर कब तक चला? आपका उत्तर क्या आना चाहिए? भारत में अंतरिक्ष कार्यक्रम का प्रथम चरण कब से लेकर कब तक चला और वर्तमान में कौन सा चरण चल रहा है? तो मैं आपको बता दूं, प्रथम चरण चलता है कब? 1960 से लेकर 1970। इसके बाद में 70 से 80, 80 से 90, 90 से 100, ऐसे चलता रहा। वर्तमान के अंदर अगर आपसे चरण पूछा जाए तो आप कौन सा बताएंगे? वर्तमान में पांचवा चरण है जो कब से चल रहा है? 2000 से चल रहा है। वर्तमान में भारत के अंदर अंतरिक्ष कार्यक्रम का कौन सा चरण? पांचवा। कब से चल रहा है? 2000 से चल रहा है, अभी तक तो चल ही रहा है। पहला चरण कब चला? 1960 से लेकर 70 में। उपग्रह दूरसंचार पृथ्वी स्टेशन केंद्र कहां पे? अहमदाबाद में। अंतरिक्ष विज्ञान और तकनीकी केंद्र कहां पे? थुम्बी केरल में। अंतरिक्ष विभाग की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में, इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में। आगे आप एक बात और लिख लीजिएगा, भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह, तो आप लिखिएगा भारत का, भारत का प्रथम, भारत का प्रथम कृत्रिम उपग्रह। तो याद रखिएगा भारत का पहला पहला प्रथम कृत्रिम उपग्रह ये उन्नीस सौ पिचहत्तर में कौन सा भाई साहब याद रखिएगा आर्यभट्ट। कौन सा? आर्यभट्ट। आगे फिर प्रश्न बनेगा आर्यभट्ट के बाद में आप कहेंगे प्रथम अपन यूं कहें स्वदेशी तकनीकी पर निर्मित, तो लिखिएगा भारत का प्रथम स्वदेशी निर्मित उपग्रह ये आपका कौन सा, तो आप कहेंगे इनसेट, इनसेट टू ए कब, आप कहेंगे उन्नीस सौ बानवे के। इसके बाद में एक आता है शिक्षा के क्षेत्र में उपग्रह काम कर रहा है, जो आप जानते भी हैं क्योंकि पिछली बार तो स्पेशल सिलेबस में दिया हुआ था। शिक्षा के क्षेत्र में एक उपग्रह काम कर रहा है जिसका नाम आता है एडुसेट। एडुसेट कब से कार्यरत, तो आप कहेंगे 2004 से। इसके बाद कहेगा मानचित्र व सर्वेक्षण के लिए, मानचित्र व सर्वेक्षण हेतु एक उपग्रह काम कर रहा है और उसके बाद उससे कई श्रेणियां निकली, तो आप कहेंगे कार्टोसेट। कौन सा? कार्टोसेट। ये आपका कब? 2005 से। इसके बाद में आपसे पूछ लिया जाए कि जुगनू क्या है, सीधा सीधा प्रश्न आ जाए कि जुगनू क्या है, तो आपका संबंध क्या आएगा? जुगनू कोई किताब का नाम है क्या? जुगनू कोई हवा महल कार्यक्रम है क्या? जुगनू कोई और कोई विकास योजना है क्या? तो मैं आपको बता दूं, आपसे पूछा जाए जुगनू क्या है, तो आप कहेंगे प्रथम माइक्रो सैटेलाइट है, यानी छोटा उपग्रह मानिएगा, प्रथम माइक्रो सैटेलाइट, और ये किसी दूसरे देश ने नहीं, तो आप कहेंगे स्वदेशी तकनीक पर निर्भर। ये आपका क्या है? जुगनू। जुगनू क्या है? भारत के अंदर प्रथम माइक्रो सैटेलाइट है जो स्वदेशी तकनीक पर निर्मित है। कौन सा? जुगनू। तो आपके पेपर में भी जुगनू जग सकता है भाई साहब, याद कर लेना। जुगनू क्या है? प्रथम माइक्रो सैटेलाइट है, स्वदेशी तकनीक पर आपका निर्मित। इसके बाद में आपसे पूछा जाए कि भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना, भारत में परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना, महत्वपूर्ण फैक्ट लिखवा रहा हूं। परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना आपके रिवीजन के अंदर ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। भारत में प्रथम परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब की जाती है? तो आप कहेंगे 10 अगस्त 1948 को की जाती है। कब की जाती है? 10 अगस्त 1948। आपसे पूछा जाए कि भारत में परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना, भारत में परमाणु ऊर्जा विभाग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना अगर आपसे पूछी जाए ये कब की जाती है, तो भाई साहब याद कर लेना उन्नीस सौ चौपन को की जाती है। फिर प्रश्न बनेगा भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र ये कहां पे खोला जाता है? आप राजस्थान वाले की तो बात बता देते हैं। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा संयंत्र याद रखिएगा, भारत का पहला पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र ये खोला जाता है भाई साहब तारापुर के अंदर। आप कहेंगे सर तारापुर है कहां पे? महाराष्ट्र में है। तारापुर कहां पे? महाराष्ट्र। तारापुर की बात आई तो आपसे पूछा जाए केगा कहां पे है, आपका उत्तर आएगा कर्नाटक में है। आपसे पूछा जाए काकरापार कहां पे है, आप कहेंगे सर काकरापार गुजरात के अंदर है। आपसे पूछा जाए कलपक्कम कहां पे है, तो आप कहेंगे सर कलपक्कम यह आपका तमिलनाडु के अंदर है। आपसे फिर पूछा जाए कि कलपक्कम तमिलनाडु में है, नरोरा कहां पे है, आप कहेंगे सर नरोरा उत्तर प्रदेश के अंदर है। आपसे पूछा जाए रावत भाटा कहां पर है, याद कर लेना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। रावत भाटा चित्तौड़गढ़ बोले तो अपने राजस्थान के अंदर है। तो राजस्थान का पहला पहला तो परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन सा होगा? रावत भाटा हो गया। भारत का पहला कौन सा हो गया? तो तारापुर हो गया। याद रख लेना, भारत का पहला, भारत का पहला भारी जल संयंत्र यह आपका कौन सा? तो आप कहेंगे भारत का पहला भारी जल संयंत्र ये नांगल में है, और नांगल बोले तो पंजाब में। हालांकि राजस्थान का रावत भाटा भी इसी श्रेणी का है, लेकिन याद रखिएगा भारत का पहला पूछा जाए भारी पानी वाला संयंत्र तो आपका नांगल, नांगल बोले तो कहां? पंजाब। इसके बाद फिर प्रश्न बन रहा है कि भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र ये कहां पे? ये मुंबई महाराष्ट्र में है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र मुंबई महाराष्ट्र में है। दिख नहीं रहा तो मैं इधर कर देता हूं थोड़ा। इसके बाद में फिर प्रश्न बन जाएगा अपना कि इंदिरा गांधी परमाणु ऊर्जा अनुसंधान केंद्र ये कहां पे? कलपक्कम तमिलनाडु में। उन्नत तकनीकी केंद्र कहां पे? इंदौर में। वेरिएबल एनर्जी साइक्लोट्रॉन केंद्र कोलकाता में। परमाणु पदार्थ अन्वेषण और अनुसंधान निदेशालय हैदराबाद में। भाभा परमाणु ऊर्जा प्रतिष्ठान केंद्र ट्राम्बे में। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड उन्नीस सौ तिरासी में। ग्यारह और तेरह मई उन्नीस सौ अठानवे को पोखरण में सेकेंड परमाणु परीक्षण किया गया। इसका मतलब पहला भी किया गया, कब किया गया तो कमेंट करके जरूर बता देना मुझे। अब, अब याद रखिएगा, यानी अपन ने मैनेजमेंट पूरा कवर कर लिया, करंट अपना चल रहा है, साइकोलॉजी अपनी चली रही है साथ साथ, और मैं इतिहास की मैराथन बहुत जल्दी लेके आने वाला हूं। तो पहले पेपर की टेस्ट सीरीज लगभग कंप्लीट होने को है और उसमें लगभग आपने, अ, काफी प्रैक्टिस की होगी। अभी अपन दो दिन में ही अपन ने स्टार्ट की है, अभी आज ही से इसके टेस्ट स्टार्ट हैं। अगर आपने अभी तक भी ज्वाइन नहीं की, भूल मत करना, क्योंकि सिलेक्शन वाली टेस्ट सीरीज होगी। करंट के पंद्रह टेस्ट इसके अंदर बिल्कुल साथ होंगे। राजस्थान भूगोल विशेष याद रखिएगा, लाइव क्रैश कोर्स इसमें आपका साथ में ऐड होगा, और ये टेस्ट सीरीज जो अपनी है ये टोटल तीन सौ इक्कीस रुपए की होगी। मनोविज्ञान के इसमें दस टेस्ट शामिल होंगे। मिलते हैं बहुत जल्दी, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट। बन के रहेंगे व्याख्याता, लेके रहेंगे मोर, सीधी बात नो बकवास। जय हिंद, जय भारत।